प्रिय मित्रों, आप सभी को मेरा नमस्कार। कभी आपने अपने जीवन में अगर आप छत में हैं और लेटे हुए हैं तो नज़र किया तारों की ओर? उस अंधकार रात में जब आप आकाश की ओर अपनी नज़र दौड़ाते हैं तो बहुत दूर दूर तक, दूर दूर तक तारे ही तारे नज़र आते हैं, जिसको हम गिन नहीं सकते हैं, है ना? वो करोड़ों करोड़ों की तादाद में है। और कुछ तारे तो आप ज़रूर देखते हैं कि बहुत ब्राइट है, बहुत चमकदार होते हैं। कुछ बहुत बहुत ही महीन दिखाई देते हैं, कम चमकदार होते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि वो कम चमकदार है। एक्चुअली जो आपको कम चमकदार तारे दिखाई देते हैं, वो बहुत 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 दूर हैं वो हमारे पृथ्वी से, और इसीलिए वो कम दिखाई देते हैं। जो तारे पास हैं पृथ्वी के, आ, वो ज़्यादा चमक आ, चम, चमकीले होते हैं। अब हमारा सबसे बढ़िया तारा तो सूरज है, आप जानते हैं, वो तो पृथ्वी के पास है। लेकिन ये जो दूसरे तारे हैं, ये इसको किलोमीटर में नहीं गिनते हैं मेरे दोस्तों, इनको गिनते हैं लाइट ईयर्स, कि एक एक साल में लाइट ईयर मतलब एक साल में प्रकाश कितना किलोमीटर दूर तय करता है और उसकी स्पीड क्या है 186,000 माइल्स पर सेकंड के हिसाब से, सेकंड, मिनट और फिर उसके बाद हफ्ता, महीना, 12 महीना, तब एक साल। तो इस गति से जितना लाइट ट्रैवल करता है उसको हम लाइट ईयर कहते हैं, प्रकाश का आ, साल। और कुछ तारे तो 10-10 लाइट ईयर हैं, कुछ तो 50-50 लाइट ईयर हैं, कुछ 100 हैं, कुछ हज़ार हैं, कुछ मिलियन मिलियन लाख लाख लाइट ईयर्स दूर हैं हमसे। अब साहब इतना जब हम सोचते हैं तो दिमाग हमारा खपत हो जाता है, सोचते हैं भाई उसके बाद क्या है। कभी आपने सोचा कि कितना दूर हम जाएँगे, कितना किलोमीटर जहां पर जैसे बोलते हैं ना एंड आ गया, आकाश का एंड। मेरे दोस्तों, हम एक ऐसे स्पेस में रहते हैं, जब देखते हैं तो अनंत है, उसके बाद और क्या है, उसके बाद और क्या है, उसके बाद और क्या है, बियॉन्ड इन्फिनिटी, और उसको बोलते हैं हम अनंत। अनंत का मतलब है जो जिसका कभी अंत नहीं है, अनंत। उसके बाद भी जो भी अगर आप बाउंड्री भी लगा लें या कुछ भी लगा लें, फिर भी उसके बाद में कुछ ना कुछ तो है। वो क्या है वो तो हमारे अपने सोचने विचारने की बात है। लेकिन जो बड़ा भारी साइंटिस्ट था उन्नीसवीं शताब्दी में, उसका नाम था अल्बर्ट आइंस्टाइन, जिसने हमें बहुत वंडरफुल फार्मूला दिया, E equal M C square, E equal M C square. ये शायद आपने ज़रूर फिजिक्स में पढ़ा होगा। उससे जब पूछा गया कि आइंस्टाइन साहब ये बताइए कि अनंत कितना दूर आप जा सकते हैं और कितना क्या क्या है अंत में, उसका जवाब मालूम क्या था? The face of God, परमेश्वर का व्यक्तित्व, परमेश्वर का चेहरा उस अनंत में है। बड़ा जबरदस्त आंसर है मेरे दोस्तों। जी हाँ, आज हम अनंत काल की बात कर रहे हैं और अनंत परमेश्वर की बात कर रहे हैं। और यही परमेश्वर के बारे में आइंस्टाइन ने एक बार कहा, जो कुछ परमेश्वर बोलता है वो करता है। God does not play with dice with the universe. उसने कहा जो वो बोलता है वही करता है। मेरे दोस्तों, हम एक पद पढ़ेंगे आपके लिए जो दूसरा कुरिन्थियों उसका चार अध्याय और उसका अठारह पद। दूसरा कुरिन्थियों उसका चार अध्याय और अठारह पद, क्या लिखा हुआ है? हम तो देखी हुई वस्तुओं को नहीं, परंतु अनदेखी वस्तुओं को देखते रहते हैं, क्योंकि देखी हुई वस्तुएँ थोड़े ही दिन की हैं, परंतु अनदेखी वस्तुएँ सदा की बनी रहती है। यहाँ पर बहुत जबरदस्त एक दार्शनिक वाला, फिलोसॉफिकल, एक आत्मिक, एक फैक्ट, एक रियलिटी दिखा गया है। देखी वस्तुएँ थोड़े समय की है, टेम्पोरल है ना, वो थोड़े समय के लिए हमें दिखाई देती है, फिर गायब हो जाती है। लेकिन जो अनंत है वो कभी मिटती नहीं। और ऑफ कोर्स जैसे हमने थोड़ा सा बात किया, वो अनंत हमारा जीवित परमेश्वर यहोवा एलोहीम है, वो कभी <laughs> मिटने का नहीं। उसने खुद कहा कि आदि और अंत मैं हूं। जी हाँ, आदि और मैं अंत मैं हूं, अनंत काल से अनंत काल तक मैं हूं। उसके बारे में मैं कुछ पद आपके सामने रखूंगा। सिर्फ यहां पर मैं इतना ही कहूंगा कि जो हम देखते हैं वस्तु को, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास अभी लैपटॉप है, माइक है, बाइबल है, चेयर है, कुर्सी, ये क्या है? थोड़े समय की है। हम कुछ चीज़ नई खरीद के लाते हैं और पाँच साल के बाद, दस साल के बाद वो ख़राब हो जाती है या वो बिगड़ जाता है। आप जब घर बनाते हैं तो नया नया घर तो बहुत अच्छा लगता है, जो हमें दिखता है, हम उसमें रहते हैं, लेकिन सौ साल के बाद वो खंडर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये देखी हुई वस्तु है।
और ये थोड़े समय की है, ये अनंत काल तक की नहीं है। इसको हम बोलते हैं टेम्पोरल, क्षण भर की है। क्षण भर का मतलब सौ साल, दो सौ साल, और उसके बाद वो खत्म, उसका अस्तित्व खत्म हो जाता है। और लेकिन जो अनंत है वो अनंत काल तक बना रहता है, उसका ना तो बिगिनिंग है ना उसका एंडिंग है। फॉर एग्जाम्पल, ये माइक जो मेरे सामने है, इसको किसी ने बनाया, इसका बिगिनिंग था और इसका एंड भी होगा। हाँ, ये कंप्यूटर, ये घर, इसका शुरुआत था और अंत भी होगा। परमेश्वर की तो कोई शुरुआत भी नहीं है ना उसका अंत है, वो हमेशा हमेशा तक वही रहेगा। बल्कि मूसा ने एक बार परमेश्वर से पूछा था, अगर आप पढ़ें एक्सोडस, उसका निर्गमन की किताब मैं अभी पढ़ूँगा थोड़े से, उसमें क्या कहा था कि प्रभु मैं जाऊँगा तो, लेकिन इजराइलियों को क्या बताऊँगा कि भाई किसने मुझे भेजा, नाम क्या है तेरा? प्रभु परमेश्वर, अनंत परमेश्वर ने मालूम क्या कहा? मेरा नाम मैं जो हूँ सो हूँ, उसने भेजा है। क्या मतलब है? वर्तमान। ये नहीं कि मैं जो था या मैं जो होऊँगा, मैं जो हूँ सो हूँ, उसने भेजा, अनंत काल। सो मेरे दोस्तों, आज इसी के बारे हम देखेंगे कि ये अनंत काल की जो बात आती है वो बियॉन्ड टाइम एंड स्पेस, जिसको हम देख नहीं सकते, समझ नहीं सकते, हमारा दिमाग वो उस कुछ समय के बाद खत्म हो जाता है। सो आइए हम उसी के बारे में देखेंगे कि क्या परमेश्वर का वचन कहता है जहाँ तक अनंत काल तक की बात है। ठीक है, ओके। यशायाह और उसका 45 अध्याय 21 पद, अनंत काल की बात। यशायाह उसका 45 21, 45 21, क्या लिखा हुआ है? तुम प्रचार करो और उनको लाओ, हाँ वे आपस में सम्मति करें। किसने प्राचीन काल से यह प्रकट किया? किसने प्राचीन काल में इसकी सूचना पहले ही दी? क्या मैं यहोवा ही ने यह नहीं किया? इसलिए मुझे छोड़ और कोई दूसरा परमेश्वर नहीं है। धर्मी और उद्धारकर्ता ईश्वर मुझे छोड़ और कोई नहीं है। अरे साहब, बहुत साफ रीति से यहाँ पर लिखा हुआ है। हे पृथ्वी, पृथ्वी के दूर दूर के देश के रहने वालों, तुम मेरी ओर फिरो और उद्धार पाओ, क्योंकि मैं ही ईश्वर हूँ और दूसरा कोई नहीं। जितने और हम मानते ना देवी देवता, ये सब ये सब मूर्ति और पत्थर के हैं। लिखा हुआ भजन संहिता 115 में, उनकी आँख तो है परंतु देख नहीं सकते, उनके कान तो है लेकिन सुन नहीं सकते, उनके मुँह तो है लेकिन बोल नहीं सकते, उनके गले तो हैं लेकिन वो उसमें से आवाज़ नहीं निकल सकती। और जैसा मूर्तियाँ हैं, वैसे उनके बनाने वाले हैं। ये यहाँ पर हम जो देखते हैं, ये जीवित परमेश्वर है। और जीवित परमेश्वर का मतलब है वो परमेश्वर जो अत्यंत महान, वैभव, अनंत काल का परमेश्वर है। यूहन्ना उसका चार और चौबीस में इस प्रकार से लिखा हुआ है, परमेश्वर आत्मा है और जो उसकी आराधना करते हैं, आत्मा और सच्चाई से करें। भजन संहिता उसका नब्बे अध्याय, भजन संहिता उसका नब्बे और उसका दूसरा पद क्या लिखा हुआ है? या इस प्रकार से लिखा हुआ है, पहले पद से मैं आपके लिए पढ़ूँगा। हे प्रभु, तू पीढ़ी से पीढ़ी तक हमारे लिए धाम बना हुआ है, हमारे लिए रास्ता बना हुआ है। इससे पहले कि पहाड़ उत्पन्न हुए, वह तूने पृथ्वी और जगत की रचना की, वरन अनादिकाल से अनादिकाल तक तू ही ईश्वर है। जी हाँ, तू ही ईश्वर है। और तू मनुष्यों को लौटाकर चूर कर देता, कहता है, हे आदमियों लौट आओ, क्योंकि हजार वर्ष तेरी दृष्टि में ऐसे हैं जैसे कल का दिन बीत गया या रात का पहर, है ना। सो परमेश्वर के लिए हजार वर्ष का मतलब कोई मतलब नहीं है। <laughs> परमेश्वर को टाइम का मतलब नहीं, आपको और मेरे को टाइम का मतलब होता है। हमारे मेरे सामने क्लॉक लगा हुआ है, घड़ी लगी हुई है, उससे टाइम देख करके मैं बोलता भाई कि 20 मिनट हो गया है, 25 मिनट हो गया, फलाने फलाना जगह मुझे जाना है, टाइम, हम लोग टाइम से बाउंड है। लेकिन परमेश्वर टाइम से नहीं, उसके लिए हजार वर्ष लाखों वर्ष जैसे एक क्षण भी हो, क्योंकि वो अनंत काल का परमेश्वर है। और आगे पढ़ें परमेश्वर के बारे में, अनंत कालीन परमेश्वर। पहला तिमोथी छह सोलह, पहला तिमोथी छह अध्याय और सोलह पद क्या लिखा हुआ है? और अमरता केवल उसी की है और वह अगम्य ज्योति में रहता है, और न उसे किसी मनुष्य ने देखा और न कभी देख सकता है। उसकी प्रतिष्ठा और राज्य युगान युग रहेगा। आमीन। आप समझ गए ना मेरे दोस्तों कि परमेश्वर के बारे में ये बात हो रही यहाँ पर कि किस प्रकार से परमेश्वर अगम्य है, महान है, अनंत ज्योति है, अनंत काल का वो परमेश्वर है। अरे साहब, ये है साहब परमेश्वर का, हमारे पर, जीवते परमेश्वर का जो व्यक्तित्व। हम्म? और मैं आपके लिए पद पढ़ूँगा।
पहल कुलुसियों उसका पहला अध्याय पंद्रहवां पद। कुलुसियों उसका पहला अध्याय और पंद्रहवां पद क्या लिखा हुआ है? और उसने प्रधानताओं और अधिकारियों, अधिकारों को अपने ऊपर से उतार कर उनका खुल्लम खुल्ला तमाशा बनाया और क्रूस के कारण उन पर जय जयकार की ध्वनि सुनाई दी। और उसका पहले अध्याय और पंद्रहवें पद में भी इस प्रकार से लिखा हुआ है, वह तो अदृश्य परमेश्वर का प्रतिरूप और सारी सृष्टि में पहलौटा है। ये अदृश्य परमेश्वर का प्रतिरूप कौन है? यहाँ पर साहब यीशु मसीह के बारे में बता रहे हैं, यीशु मसीह के बारे में बता रहे हैं। यीशु मसीह जो परमेश्वर का पुत्र है, वो खुद परमेश्वर है। और उसमें लिखा हुआ है पंद्रह और सोलह में कि वह तो अदृश्य परमेश्वर का प्रतिरूप और सारी सृष्टि में पहलौटा है, क्योंकि उसी में सारी सृष्टि, सारी वस्तुओं की सृष्टि हुई, स्वर्ग की हो, पृथ्वी की हो या अनदेखी सिंहासन या प्रभुताएँ, सब उसी के द्वारा सृजी गए और वही सब वस्तुओं में प्रथम है। यहाँ पर हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह के बारे में बताता है, आ, लिखा हुआ है कि आ, वो प्रभु परमेश्वर को प्रकट करने के लिए मनुष्य का रूप धारण किया। जी हाँ, परमेश्वर पिता, परमेश्वर पुत्र और परमेश्वर पवित्र आत्मा, त्रिएक परमेश्वर की बात हम यहाँ पर देखते हैं। और मेरे दोस्तों, हम और आगे बढ़ें कि किस प्रकार से परमेश्वर महान और बहुत काम करने वाला परमेश्वर है, एंड्योर्स है ना। भजन संहिता नब्बे और चार, भजन संहिता नब्बे और चार, देखिए क्या लिखा है नब्बे और चार में, क्योंकि हजार वर्ष तेरी दृष्टि में क्या है, जैसा कल का दिन। नाइन्टी टू एट, भजन संहिता उसका बयानबे अध्याय और उसका आठवां पद, आठवां पद, परंतु हे यहोवा तू सदा विराजमान रहेगा, सदा अनंत, जिसका कोई अंत नहीं है। आ, भजन संहिता तिरानवे और उसका आ, दूसरा पद, हे यहोवा तेरी राजगद्दी अनादिकाल से स्थिर है, तू सर्वदा से है, सर्वदा से है, कोई बिगिनिंग नहीं, कोई एंडिंग नहीं, फॉर एवर एंड एवर। उसके बाद भजन संहिता 102, वहाँ पर भी हम देखते हैं भजन संहिता 102 और 12 पद में क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, परंतु हे यहोवा तू सदैव विराजमान रहेगा और जिस नाम से तेरा स्मरण होता है वह पीढ़ी से पीढ़ी तक बना रहता। अच्छा, आपकी और मेरी आयु कैसी? ग्यारहवां पद में लिखा, मेरी आयु ढलती हुई छाया के समान है और मैं आप घास की नहीं सूख जाता हूँ। आप अच्छी तरह जानते हैं मेरे दोस्तों कि आप और हम, है ना, हम टेम्पोरल हैं। थोड़े समय के लिए हमारा जन्म हुआ, हम बढ़ते हैं और जवान होते हैं, परिवार होता है, बुढ़े होते हैं और फिर उसके बाद खत्म, मौत आती है, है ना। हम ढलती हुई छाया के समान है और मैं घास के नहीं सूख जाता हूँ। लिखा हुआ है परमेश्वर के वचन में कि हमारा जीवन घास के समान है, भाप के समान है, थोड़ा दिन है, थोड़ा समय है और गया। लेकिन परमेश्वर जिसने आपकी और मेरी रचना की, परमेश्वर जिसने पूरी सृष्टि की रचना की, वो अनादिकाल से अनादिकाल तक अनंत ही अनंत है। ओ, क्या लिखा हुआ है? भजन संहिता उसका तीन और चौदह जो मैंने पहले आपको बताया था, भजन भजन संहिता नहीं, निर्गमन, उसका तीसरा अध्याय और चौदह पद, देखिए क्या लिखा हुआ है। जब मूसा ने परमेश्वर से कहा ना कि भाई आ, भाई तेरा नाम क्या है परमेश्वर, यहाँ मैं तेरा पद से आपके लिए पढ़ूँगा। मूसा ने परमेश्वर से कहा, जब मैं इसराइलियों के पास जाकर उनसे कहूं कि तुम्हारे पिता के परमेश्वर ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है, तब यदि वे मेरे से पूछे कि भाई उसका नाम क्या है, तब मैं उन्हें क्या बताऊंगा। चौदह पद, परमेश्वर ने मूसा से कहा, मैं जो हूं सो हूं। फिर उसने कहा, तो इसराइलियों से यह कहना कि जिसका नाम मैं हूं है उसी ने मुझे तुम्हारे पास भेजा। बड़ा बड़ा अजीब नाम है ना। <laughs> आपने कभी सुना है किसी का नाम मैं हूं? कभी बुलाया किसी को, अरे भाई ओ मैं हूं इधर आ? बड़ा अजीब सा लगता है नाम। है, नाम तो विनोद होगा, शालिनी होगा, शीला होगा, मोहन होगा, नरेंद्र होगा, है? लेकिन परमेश्वर का नाम क्या है? मैं हूं। मैं हूं का मतलब एवर प्रेजेंट, हमेशा। ये नहीं कि मैं जो था या मैं होऊंगा, मैं हूं, I am that I am. तो हम देखते हैं यहां पर कि वर्तमान परमेश्वर हमेशा एक सा है, वो कभी नहीं बदलता टाइम के अनुसार, क्योंकि वो अनंत काल से अनंत काल तक वो आ, आ, एक है। यिर्मयाह उसका तेईस और चौबीस ते, तेईस अध्याय, यिर्मयाह उसका तेईसवां अध्याय और चौबीस पद क्या लिखा हुआ है दोस्तों, मैं आपके लिए पढ़ूंगा। लिखा हुआ है, फिर यहोवा की यह वाणी है, क्या कोई ऐसे गुप्त स्थानों में छुप सकता है कि मैं उसे न देख सकूं? क्या स्वर्ग और पृथ्वी दोनों मुझसे परिपूर्ण नहीं है?
<laughs> अरे साहब, बहुत ज़बरदस्त परमेश्वर का वचन यहाँ पर लिखा हुआ है। आ, किसी ने पूछा गई, किसी दूसरे से बोला, भाई साहब ये केला मैं आपको दे रहा हूँ, आप जा करके ऐसी जगह छुप के खाइए जहाँ कोई आपको देख ना सके। तो ये व्यक्ति सोचा, यार कहाँ ऐसी जगह है। फिर उसे दिमाग में घंटी बजी, तो उसने बोला, मैं कहीं नहीं जा सकता, क्योंकि जहाँ भी मैं जाऊँ वहाँ परमेश्वर है। पृथ्वी के नीचे, पृथ्वी के ऊपर। भजन संहिता एक सौ उनतालीस में तो लिखा हुआ है, पृथ्वी समुद्र के अंदर। अरे साहब, परमेश्वर हर जगह है, हर जगह है। और उसी परमेश्वर को किसने दिखा बताया? प्रभु यीशु मसीह ने बताया, दिखाया। क्योंकि हम तो परमेश्वर को देख नहीं सकते। हम तो अपने जो टेम्पोरल है ना, छड़े छड़े आँखों से हम जीवते होली पवित्र परमेश्वर को नहीं देख सकते हैं। नेचुरली परमेश्वर पवित्र है, हम पापी हैं। पापी कैसे पवित्र परमेश्वर को देख सकता? नहीं देख सकता अनंत काल। हमारी आयु तो थोड़े समय की है। तो लिखा भी है कि परमेश्वर को कभी किसी ने नहीं देखा। क्यों? क्योंकि परमेश्वर आत्मा है और जो उसकी आराधना करते हैं कैसे करे? आत्मा और सच्चाई से करें। तो अब वो अनंत काल का परमेश्वर जिसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ कि अनंत काल का परमेश्वर जिसने पूरे ब्रह्मांड की सृष्टि की, पूरे हमारे सौर मंडल की सृष्टि की, हमारी पृथ्वी की, आपके शहर के, आपको बनाया, पेड़ पौधे, जीव जंतु, समुद्र, मछली, मतलब जो भी आपको दिखता है उसने बनाया। लेकिन अंतर यह है कि दिखने वाली चीजें थोड़े समय की है और जो जो दिखती नहीं है वो अनंत काल की है, है ना? तो मैंने आपके सामने ये बात पढ़ी। तो अब हम उस परमेश्वर को कैसे जाने? उस परमेश्वर को हम कैसे जाने जिसको हम देख नहीं सकते, जिसको हम छू नहीं सकते, जिसको हम सुन नहीं सकते? उसी परमेश्वर ने अपने आप को अपने पुत्र के द्वारा प्रकट किया। जी हाँ, मैंने अभी कुछ समय पहले आपके लिए पढ़ा, लेकिन फिर भी मैं आपके लिए पढ़ता हूँ। कुलुस्सियों उसका पहला अध्याय, आ, ये आ गया आपका कुलुस्सियों उसका पहला अध्याय, और देखते हैं पंद्रहवां पद। वह तो अदृश्य परमेश्वर का प्रतिरूप है। और वह का मतलब क्या है? अगर इसका आप संदर्भ में देखें तो यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह के बारे में बात हो रही है, है ना? मैं तो सिर्फ पंद्रह वह तो अदृश्य परमेश्वर का प्रतिरूप है, अनंत अदृश्य परमेश्वर का प्रतिरूप है, और सारी सृष्टि में क्या है? पहलौठा है। मैं आपके लिए एक और पद पढ़ूँगा और वो पाया जाता है यूहन्ना उसका चौदह अध्याय, यूहन्ना रचित सुसमाचार जो बाइबल का एक भाग है, उसका चौदह अध्याय और नौ पद। देखिए वहाँ पर क्या लिखा हुआ है। वेल उससे पहले कि हम फिलिपुस ने, फिलिपुस उनका प्रभु यीशु मसीह का एक चेला था तो फिलिपुस ने उनसे कहा, प्रभु से कहा, प्रभु, पिता को हमें दिखा दे, यही हमारे लिए बहुत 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 है। हुँ? तो हमें पिता को दिखा दे। पिता को मतलब परमेश्वर पिता को, जिसके बारे में मैं बात कर रहा था, अनंत काल का परमेश्वर है, पवित्र परमेश्वर है, सर्व ज्ञानी, सर्वव्यापी सर्व सामर्थी परमेश्वर है, अनंत है। तो वही बात फिलिपुस पूछ रहा है प्रभु, पिता को हमें दिखा दे। नौवां पद, यीशु ने उससे कहा, हे फिलिपुस, मैं इतने दिन तुम्हारे साथ रहा, क्या तूने मुझे नहीं जान, तू मुझे नहीं जानता? जिसने मुझे देखा है उसने पिता को भी देखा है। तो तू क्यों कहता है कि पिता को हमें दिखा? क्या तू प्रतीति नहीं करता कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझमें है? ये बातें जो मैं तुमसे कहता हूँ अपनी ओर से नहीं, वरन पिता मुझमें रहकर अपने काम प्रकट करता है। मेरी ही प्रतीति करो कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझमें है, नहीं तो कामों के ही कारण मेरी प्रतीति करो। <clears throat> सो मेरे दोस्तों, हम देखते हैं यहाँ पर कि प्रभु यीशु मसीह ने उस अद्वैत, उस पवित्र, उस अनंत काल के परमेश्वर को हम पर और आप पर प्रकट किया है। हाँ जी हाँ, और यही बात प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि जिसने मुझे देखा, जिसने मेरे वचन पर विश्वास किया, उसने प्रभु परमेश्वर अनंत काल वाला परमेश्वर पर भी विश्वास करते हैं। इसी का बीसवां अध्याय, यूहन्ना का बीस अध्याय मैं आपके लिए पढ़ूँगा। और भी कई पद हैं। बीस अध्याय और ट्वेंटी नाइन वर्स क्या लिखा हुआ है? एक जो जो चेला था प्रभु यीशु मसीह का, थोमा नाम था उसका। वो तो साहब जब तक उसने कहा कि प्रभु जब तक मैं अपनी आँखों से प्रभु यीशु मसीह को ना देख लूँ, क्योंकि वो मर गया था, तो थोमा लोगों ने बोला कि वो प्रभु यीशु मसीह जी उठे भाई, जी उठे तीसरे दिन। तो थोमा जो था वो थोड़ा डाउटिंग था, है ना, उसको शंका थी भाई प्रभु ठीक है मर गया, उद्धार करता सब कुछ है, लेकिन जीवित होना ये तो भाई साहब ये थोड़ा सा मुश्किल बात है विश्वास करना। तो वो डाउटिंग थॉमस बोलते हैं उसको, शंका करने वाला। तो लोगों ने जब आकर के बोला कि भाई आ, आ, वो यीशु मसीह जी उठा है, तब यीशु मसीह वहाँ प्रकट हुए उसने थोमा से कहा, अपनी उंगली यहाँ लाकर मुझे, मेरे हाथ को देख और अपना हाथ लाकर मेरे बाजू में डाल, और अविश्वासी नहीं परंतु विश्वासी हो। यह सुनकर थोमा ने उत्तर दिया, हे मेरे प्रभु, हे मेरे परमेश्वर। यीशु ने उनसे कहा, तूने तो मुझे देखकर विश्वास किया है। सुनिए मेरे दोस्तों, तूने तो मुझे देख करके विश्वास किया है, धन्य है वे जिन्होंने बिना देखे विश्वास किया। सो मेरे दोस्तों, आज 2000 वर्ष बाद आपको और मुझको उस प्रभु यीशु मसीह के वचन पर ध्यान देना है कि वो ही अद्वैत परमेश्वर को प्रकट करने के लिए आया। वो खुद परमेश्वर था, लेकिन मनुष्य के रूप में वो आया और उसने क्रूस की मौत आपके लिए और मेरे लिए सही क्रूस पर, है ना। आ, फिर से हम कुलुस्सियों की पत्री जाते हैं और उसके कुछ पदों को देखते हैं। आ, <clears throat> आ, मैं आपके लिए पढ़ूंगा, आ, और बारहवां पद से, बारहवां पद से आगे देखते हैं किस प्रकार से प्रभु यीशु मसीह वो परमेश्वर का पुत्र हो करके अपने पिता को हम तक पहुंचाया, दिखाया, और उसने कहा कि जो मुझ पर विश्वास करता है वो पिता पर विश्वास करता है, है ना। देख तो नहीं सकते हैं क्योंकि महान महान परमेश्वर है, लेकिन मैं मनुष्य रूप में आया ताकि तुम मेरे वचनों पर विश्वास करो। तो कुलुस्सियों उसका पहला अध्याय और बारहवां पद में लिखा हुआ, बारह से आगे मैं पढ़ूंगा। और पिता का धन्यवाद करते रहो जिसने हमें इस योग्य बनाया कि ज्योति में पवित्र लोगों के साथ मिरास में सहभागी हो। उसी ने हमें अंधकार के वश से छुड़ाकर अपने प्रिय पुत्र के राज्य में प्रवेश करवाया। उसी ने मतलब परमेश्वर ने। चौदह पद, जिसमें हमें छुटकारा अर्थात पापों की क्षमा प्राप्त होती है। किसमें हमें पापों की क्षमा प्राप्त होती है? प्रभु यीशु मसीह में। क्यों? क्योंकि वो मनुष्य बना, हमारे लिए बलिदान किया अपने आप को, ताकि जब हम विश्वास करें उस बलिदान पर तो हमारे पाप छुटकारा हो जाए। और वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। पंद्रहवां पद, वह तो अदृश्य परमेश्वर का प्रतिरूप और सारी सृष्टि में पहलौठा है, क्योंकि उसी में, उसी में अर्थात यीशु में सारी वस्तुओं की सृष्टि हुई, स्वर्ग की हो या पृथ्वी की, देखी हो या अनदेखी, क्या सिंहासन, क्या प्रभुताएं, क्या प्रधानताएं, क्या अधिकार, सारी वस्तुएं उसी के द्वारा और उसी के लिए सृजी गई हैं। और वही सब वस्तुओं में प्रथम है और सब वस्तुएं उसी में स्थिर रहती है। और वही देह अर्थात कलीसिया का सिर है, वही आदि है और मरे हुओं में से जी उठने वालों में पहलौठा के सब बातों में वही प्रधान ठहरे, क्योंकि पिता की प्रसन्नता प्रसन्नता इसी में है कि उसमें सारी परिपूर्णता वास करे और उसके क्रूस पर बहे हुए लहू के द्वारा मेल मिलाप करके सब वस्तुओं का उसके द्वारा से अपने साथ मेल कर ले, चाहे वो पृथ्वी के हो या स्वर्ग की। और उसने स, अब उसने अब उसके शारीरिक देह में मृत्यु के द्वारा तुम्हारा भी मेल कर लिया, जो पहले निकाले हुए थे और बुरे कामों के कारण मन से बहरी थे, ताकि तुम्हें और आपको और मुझको अपने सम्मुख पवित्र, निष्कलंक, निर्दोष बनाकर उपस्थित करे। सुना मेरे दोस्तों, तो यहाँ पर जो मैंने भाग पढ़ा आपके लिए, ये प्रभु यीशु मसीह के बारे में बताया गया है कि उस अद्वैत अनंत काल के परमेश्वर को जिसको हम देख नहीं सकते हैं, क्योंकि वो अनंत काल का है और हम थोड़े समय के हैं, नाशवर हैं, लेकिन हमारे अंदर जो आत्मा है वो अनंत है, क्योंकि परमेश्वर अनंत है, तो उसने अनंत आत्मा हमें दिया। लेकिन ये जो शरीर है ना, जिसको आप और हम देखते हैं, एक दिन ये सड़ जाएगा, मर जाएगा, गल जाएगा, मिट्टी बन जाएगी, जल जाएगा, है ना। लेकिन हमारा जो व्यक्तित्व है अंदर का, वो अगर प्रभु यीशु मसीह के लहू से धुल गया है, जो परमेश्वर का प्रतिबिंब है, जो परमेश्वर का प्रतिरूप होकर के इस दुनिया में आया, आशा है मेरी बात को समझ रहे हैं मेरे दोस्तों, तो उसने अपनी जान देकर के क्रूस पर बलिदान करके तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। और उसी के बारे में लिखा हुआ है कि वही अद्वैत अविनाशी अनंत काल परमेश्वर का पुत्र है और उसने प्रकट किया। सो मेरे दोस्तों, आज हमने देखा कि किस प्रकार से परमेश्वर का वचन कहता है कि हमारा परमेश्वर अनंत काल का है और वो चाहता है कि हम भी उसके साथ अनंत काल तक स्वर्ग में हमेशा हमेशा के लिए उसके साथ एंजॉय करें। यही पृथ्वी तो भैया थोड़े दिन की है, हैं? साइंटिस्ट बताते हैं सूरज भी कई लाखों साल के बाद खत्म हो जाएगा, पृथ्वी भी जल जाएगी, खत्म हो जाएगा। लेकिन आप और मैं जो मनुष्य हैं, जो परमेश्वर के स्वरूप में बनाए गए हैं, पाप की वजह से हम मर जाएँगे, किंतु किंतु परमेश्वर के अनुग्रह से हम बचाए जाएँगे यदि हम यीशु मसीह पर विश्वास करें। जिसने मुझे देखा उसने परमेश्वर को देखा, जिसने मुझ पर विश्वास किया परमेश्वर पर विश्वास किया। ये प्रभु यीशु मसीह ने बात कही। सो मेरे दोस्तों, हम और आप इस बात को ग्रहण करें और उस अद्वैत परमेश्वर को जो हमें अपने पास लाना माँगता है, प्रभु यीशु मसीह के द्वारा विश्वास करके उस अनंत जीवन को प्राप्त करें। क्या आपने अभी तक ऐसा निश्चय लिया है? क्या आपने अपने पापों को माना है? क्या आपने उस बलिदान को ग्रहण किया है? वो बलिदान कैसे करें, कैसे ग्रहण करें?
प्रार्थना करें, प्रभु मैं जानता हूँ कि मैं तुझ अद्वैत अविनाशी अनंत परमेश्वर को अपने दिमाग से नहीं जान सकता, लेकिन मैं धन्यवाद देता हूँ कि तूने मुझे एक मौका दिया आपके पुत्र के द्वारा, प्रभु यीशु मसीह के द्वारा, जो मेरे पापों के लिए बलिदान हुआ। जहाँ मुझे बलिदान होना था, यीशु मसीह जो तेरा पुत्र है वो बलिदान हुआ। मैं विश्वास करता हूँ कि वही मेरा बलिदान है। मुझे प्रभु ग्रहण कर। मैं विश्वास ये भी करता हूँ कि वो मुर्दों में से जी उठा और एक दिन आने, आने वाला है। प्रभु मुझे ग्रहण कर, मेरे अंदर आ और मेरे जीवन को पवित्र बना, मेरे पापों को माफ कर और अपने स्वर का हिस्सा मुझे भी प्रदान कर, ताकि मैं हमेशा हमेशा तेरे साथ अपना जीवन निर्वाह करूँ। यीशु मसीह के नाम के द्वारा माँगता हूँ, आमीन। मेरे दोस्तों, जब हम ये प्रार्थना करते हैं तो आप परमेश्वर के पुत्र और पुत्रियाँ कहला सकते हैं। ये बहुत अच्छा मौका है मेरे दोस्तों, बहुत अच्छा मौका है कि आप जितने और भी विश्वासी हैं, लाखों करोड़ों प्रभु में जो आ गए हैं मसीह विश्वासी, जो अद्वैत जीवित परमेश्वर को जानते हैं, आप भी उस परिवार में शामिल हो सकते हैं। मैं एक और पद के साथ आज के इस आ, आ, जो हमारा मेडिटेशन है उसको समाप्त करूँगा। पहला तिमोथी एक सत्रह, पहला तिमोथी बाइबल का एक भाग है, उसका पहला अध्याय सत्रह पद। अब सनातन राजा अर्थात अविनाशी अनदेखे अद्वैत परमेश्वर का आदर और महिमा युगानुयुग होती रहे, आमीन। परमेश्वर आपकी अगुवाई करे।